हेलो गाइस, आज की वीडियो आप सब पीएफ मेंबर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है। जितने भी पीएफ मेंबर है वो यही सोचते हैं कि जो हमारा पीएफ है वो तो बहुत आसानी से ट्रांसफ़र हो सकता है, पर जो हमारा पेंशन है वो ट्रांसफ़र नहीं होता है। तो आज मैं इस वीडियो में ये डिटेल में बात करने वाला हूँ कि जो हमारा पेंशन है वो सेटल कम क्यों होता है, क्या रीज़न हो सकता है जो हमारा पेंशन है वो कम सेटल होता है। किसी के पास पाँच हज़ार सेटल होते हैं तो किसी के पास दस हज़ार सेटल होते हैं। आज की वीडियो में मैं ये डिटेल में बताऊंगा कि जो हमारा पेंशन है वो कम क्यों सेटल होता है। तो इस टॉपिक पे आज हम डिटेल में बात करेंगे, साथ में पूरा कैलकुलेट बताऊंगा कि हमारा जो पेंशन है वो कैलकुलेट कैसे हो। साथ में ये भी पता चलेगा कि जो हमारा पीएफ है वो ट्रांसफ़र होता है पर जो हमारा पेंशन है वो ट्रांसफ़र क्यों नहीं होता। तो आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखें तभी आप पूरा प्रोसेस समझ पाओगे। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे यूज़फुल पीएफ के रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम सीधा टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि आपका जो पेंशन है वो कम क्यों आता है और कम सेटल क्यों कर दिया जाता है। तो ईपीएफओ के बारे में मैं आप लोगों को कुछ रूल बताने वाला हूं। बात करते हैं पेंशन क्यों कम आती है और जो हमारा पेंशन है वो ट्रांसफ़र क्यों नहीं होता है। अब मैं बात करता हूँ कि जो ईपीएफओ के रूल होते हैं क्या होते हैं। दोस्तों, जब आपकी सर्विस छः मंथ से ज़्यादा रहती है, ईपीएफओ का पेंशन का जो रूल होता है उसमें काउंट दिया जाता है। अगर आपकी सर्विस आपकी सर्विस दो मंथ रहती है या तीन मंथ रहती है तो जो आप ईपीएफओ का रूल होता है वो उसमें ज़ीरो काउंट दिया जाता है। अगर हम बात करें आपकी सर्विस सात मंथ से ज़्यादा है यानी नौ मंथ है यानी छः मंथ से ज़्यादा आपकी सर्विस है तो ईपीएफओ उसे एक साल ही काउंट करती है। ध्यान दीजिए दोस्तों, अगर आपकी सर्विस छः मंथ से ज़्यादा है तो ईपीएफओ एक साल ही उसे काउंट करती है जब आपका पेंशन का कैलकुलेट करने का टाइम आता है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज़ और क्लियर करने वाला हूँ। अगर आपकी सर्विस एक साल पाँच महीने होती है तो जो पाँच महीने हैं वो भी आपका जो पेंशन रहता है उसे एक साल में काउंट दिया जाता है। यानी अगर आपकी सर्विस एक दो साल हुई है या आपकी सर्विस डेढ़ साल की है तो अगर आपकी सर्विस डेढ़ साल है तो आपका जो पेंशन काउंट होता है वो पूरा साल का ही कर दिया जाता है। ये ईपीएफओ के कुछ रूल होते हैं। बंदा ए है, इसकी सर्विस है दो साल पाँच महीने और जो बंदा बी है इसकी सर्विस है दो साल सात महीने। और आप लोगों को पता होना चाहिए पाँच महीने पेंशन में काउंट नहीं किए जाते हैं। जिस बन जो बंदा ए है इसकी सर्विस है दो साल पाँच महीने तो इसका पाँच महीने काउंट नहीं किया जाएगा, तो पेंशन में इसका दो साल ही काउंट किया जाएगा। तो जो बंदा बी है इसकी सर्विस है दो साल सात महीने, इसका पेंशन में तीन साल काउंट किया जाएंगे। आप लोगों को ये चीज़ पता होना चाहिए, छः महीने से पहले अगर आपकी सर्विस है तो आप वो काउंट नहीं करता है, क्योंकि पेंशन EPFO के जो रूल है वो छः महीने से अगर आपकी सर्विस ज़्यादा है तो वो एक साल ही काउंट करेगा। अगर आपकी सर्विस छः महीने से कम है तो वो ज़ीरो काउंट करता है। तो ये था बंदा एक ए का सर्विस और बंदा बी के सर्विस। अब हम बात करेंगे टेबल डी के अनुसार। पेंशन का फार्मूला देखना चाहिए। टेबल डी आपके सामने है। जितनी आपकी बेसिक सैलरी है उसे हम इंटू परसेंट वेज के हिसाब से सेट कर। अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि पेंशन को कैलकुलेट कैसे करते हैं। तो जो बंदा ए है उसकी सैलरी बारह हज़ार थी और सर्विस एक साल थी, तो बारह हज़ार इंटू वन पॉइंट नाइन्टी नाइन करेंगे तो इज इक्वल टू तेईस हज़ार आठ सौ अस्सी इसका अमाउंट काउंट होगा। ये पैसा तभी निकाल सकता है जब ये क्लेम करेगा। तो बात करेंगे हम बंदा बी की। अब हम बात करेंगे बंदे बी की, इसकी भी हम pension calculation करके आप लोगों को बता देंगे। इसकी भी ही सैलरी सेम थी बारह हज़ार और इसकी जो सर्विस थी वो है तीन तीन साल। बारह हज़ार इंटू टू पॉइंट नाइन एट करेंगे तो इज इक्वल टू पैंतीस हज़ार सात सौ साठ इसका जो पेंशन अमाउंट है काउंट किया जाएगा। तो ये था पेंशन और पीएफ को कैसे हम कैलकुलेट करेंगे। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे पीएफ के रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए। तो मैं हूँ फिर एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।